तेजस्वी यादव बिहार की राजनीति में दूसरी पारी खेलने जा रहे हैं और इन्होंने उप मुख्यमंत्री की शपथ ले ली है। तेजस्वी जी, ये दूसरी पारी आपकी है, पहली पारी से क्या ज्यादा चुनौतीपूर्ण है?
हर बार चुनौती तो रहती है। बिहार आप जान रहे हैं कि गरीब राज्य है, पिछड़ा राज्य है और केंद्र से जो सहयोग मिलना चाहिए वो मिलता नहीं, तो चुनौती तो बड़ी है।
अब तो आशंका लोग जता रहे हैं कि अब शायद और न मिले।
क्योंकि अब देखिए, अब आशंका कौन जताने वाले नहीं जताने वाले, हम लोगों का हौसला है बुलंद है और हमारे कम रिसोर्स में ही जितना हम काम कर सके, ये सरकार निष्पक्ष होकर के लोगों के साथ न्याय करेगी और विकास के कार्य को पूरा करेगी।
हम्म, हम्म।
और
अभी आपने शपथ ली है, लोग सवाल पूछना शुरू कर दी, क्या तेजस्वी यादव दस लाख नौकरियां देंगे, किसानों का कर्ज माफ करेंगे जो वादा किए थे?
अभी अभी आप ट्रस्ट वोट हो जाने दीजिए, जो उसके बाद जो कैबिनेट मीटिंग आएगी, आज ही हमारी मुख्यमंत्री जी से भी चर्चा हुई है, इसको हम लोग करने जा रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को, चार पाँच लाख लोगों को कोशिश है कि हम लोग जो है नौकरियां निकालें।
हम्म। करने जा रहे हैं। हम्म। मतलब संविदा वाला सिस्टम नहीं रहेगा।
और, और जो, जो रोज़गार जो है, नौकरी जो है, जो हर कई जगह रिक्त पदे हैं या जो बहालियां निकल रही हैं, उसमें हम लोग करेंगे।
हम्म। हम्म।
ये चाहे स्वास्थ्य डिपार्टमेंट हो या इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट हो, इस तरह के जो जितने भी विभागे हैं, चाहे आपका हेल्थ डिपार्टमेंट है जहां काफ़ी स्कोप है, और इसके साथ ही साथ जब ये तो हो गई जो सरकारी नौकरियां, और जब भी इंडस्ट्री आती है या फूड प्रोसेसिंग यूनिट्स खुलेंगे या जो बंद कारखाने खुलेंगे, तो रोज़गार जो है वो एक स्वाभाविक रूप से वो पैदा होता है।
हम्म। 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 हम्म।
तो हमारी तो लड़ाई, आपने तो कहा, आपने तो जो कहा उसको तो आप बताइए, हमारी तो लड़ाई सदन से या 2020 में सदन या सड़क पर हमारी बेरोजगारी की रही है।
तेजस्वी जी, नीतीश कुमार की जो नीति रही है उसमें संविदा जी। जी। हम्म।
तो ये जो नई सरकार बनी है, वापसी महागठबंधन में आदरणीय श्री नीतीश कुमार जी की हुई है, तो ये असली गठबंधन है और मजबूती के साथ उनके नेतृत्व में काम किया जाएगा।
हम्म। एक सवाल तेजस्वी जी कि जो आपका पहले वाला महागठबंधन था, जो प्रीपोल अलाइनमेंट हुआ था, अभी जो हुआ है पोस्ट पोल एक अरेंजमेंट हुआ है सरकार में चलाने के लिए, दोनों में कोई फर्क देख रहे हैं आप?
अब आप, आप जो पहले था महागठबंधन की आप बात कर रहे हैं, दो हज़ार,
जी जी, पहले जो नीतीश कुमार जी के साथ मिलकर चुनाव जो लड़े थे 2015 में।
देखिए वो, लेकिन लोग तो हम लोग समाजवादी लोग हैं, है ना, और अभी तो सरकार बनी है, जी तो काम करना अभी तो समय तो दीजिए, आज तो ओथ हुआ है, अभी ट्रस्ट वोट हम लोगों को संख्या बल है, लेकिन जो प्रोसेस है जब तक वो पूरा नहीं हो जाता, let me have an experience.
हम्म। आपका संख्या बल तो है ही। तो आप एक आखिरी सवाल बस, आपको इस बार भरोसा है कि नीतीश, एक सवाल सर बस, एक एक आखिरी सवाल बस, एक बस सर आखिरी सवाल है, ले लीजिए, अब ले लीजिए, आप ले लीजिए सवाल।
हो गया, बहुत हो कितने लोग का एक आखिरी, आप नेता बनने के काबिल हैं। हाँ चलिए,
इस बार आप आश्वस्त हैं कि इस बार गठबंधन नहीं टूटेगा, नीतीश कुमार अलग नहीं जाएंगे?
अभी हम लोगों का एजेंडा नेगेटिव थॉट्स में नहीं है। अभी से अगर आप नेगेटिव थॉट्स बैठा लोगे तो यू वोंट बी पॉजिटिव, आपका काम में ध्यान नहीं लगेगा। तो we are very much positive and strong.